एक सिविल इंजीनियर की क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है जब साइट पे मेसनरी वर्क जो है वो आपका एग्जीक्यूट होता है। आज की वीडियो के अंदर हम वन बाय वन जो है आपका डिस्कस करेंगे। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित और आप सभी का स्वागत है solitude education के यूट्यूब चैनल पे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। साथ ही साथ अगर आप किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाह रहे हैं तो उस टॉपिक का नाम भी कमेंट सेक्शन के अंदर आप मेंशन कर सकते हैं। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर, आज का जो हमारा टॉपिक है उसको आपका डिस्कस करते हैं। जनरली किसी भी आपका जो फ्रेम स्ट्रक्चर्स होती है या फिर आपका जो आरसीसी स्ट्रक्चर्स होती है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की अगर मैं स्पेशली बात करूं तो brick Work एक ऐसा टॉपिक है जिसके बिना आपका जो कंस्ट्रक्शन है वो आपका अधूरा है। आपको पार्टीशन करना है तो भी आपको brick Work जो है आपको करना पड़ेगा। फाउंडेशन के अंदर भी brick Work आप, का आपका यूज होता है, तो मल्टीपल लोकेशंस पे आपका जो है bricks का यूज होता है जब भी हम कोई भी आपका स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो एक सिविल इंजीनियर जो किसी भी Construction site को आपका एग्जीक्यूट करवा रहा है तो उसकी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्या उसे चेक करना होता है आपका जब भी कोई भी brick Work जो है वो आपका साइट पे एग्जीक्यूट हो, होता है। सारा वन बाय वन आपका डिस्कस करेंगे, एकदम बिल्कुल डाउट जो है वो आपका क्लियर हो जाएगा। आप साइट इंजीनियर है तो भी आपको हेल्प करेगा, क्वालिटी इंजीनियर है आपको तब भी ये हेल्प करने वाला है, और अगर आप जो है सिर्फ लर्निंग पर्पज के लिए वीडियो देख रहे हैं तो भी आपके लिए जो है ये आपका काफ़ी हेल्पफुल जो है वो रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं कि सबसे पहला जो एक सिविल इंजीनियर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो ये होती है कि साइट पे मटेरियल आपका अवेलेबल है या नहीं है, उसकी एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन उसके पास में होनी चाहिए। मान लीजिए मुझे आपका brick Work करवाना है तो brick Work के लिए मुझे आपका कितना bricks की आपका Requirement पड़ने वाली है, कितना मुझे वहाँ पे सैंड की Requirement पड़ने वाली है, कितने बैग सीमेंट की मुझे आपका Requirement पड़ने वाली है। तो एक सिविल इंजीनियर की ये सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उसके पास में एक एग्जैक्ट डाटा होना चाहिए कि आपका कितनी क्वांटिटी ऑफ मटेरियल की उसको Requirement पड़ने वाली है। मान लीजिए आपने काम तो स्टार्ट करवा दिया लेकिन आपको यही नहीं पता कि साइट पे मटेरियल की अवेलेबिलिटी है या नहीं है या फिर कितना मटेरियल आपका अवेलेबल है, तो आप उस काम को प्रॉपरली एग्जीक्यूट ही नहीं करवा पाओगे और आपको उस काम को बीच में ही आपको रोकना पड़ेगा या फिर वो काम आपका डिले हो सकता है। तो वहाँ से लेबर की कॉस्ट भी आपका इंक्रीज होती है, साथ ही साथ प्रोजेक्ट जो हमारा डिले होता है उसकी कॉस्ट भी आपका बियर करनी पड़ती है आपका कंपनी को, और जिसका आपका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है आप जैसे इंजीनियर्स के ऊपर। इसके बाद नेक्स्ट आता है Cleaning work area. जनरली क्या होता है कि जब भी जैसे कोई स्लैब वगैरह कास्ट होती है, स्लैब कास्ट होने के बाद में उसके ऊपर काम एग्जीक्यूट होता है, जैसे कॉलम की कास्टिंग वगैरह होती है, वहाँ पे मोटार्स वगैरह बनता है, तो काफ़ी सारी एक्टिविटी जो है आपका स्लैब के ऊपर आपका चलती रहती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि स्लैब के ऊपर ना कुछ लेयर आपका जो है एक loose material की लेयर जो है वो आपका डिपॉजिट हो जाती है। तो जनरली जब हम साइट पे brick Work करवाते हैं आपका पार्टीशंस वर्क में, तो उस टाइम पे क्या करते हैं कि जो कॉन्ट्रैक्टर आपका होता है फिर लेबर होता है, वो loose material जो है वो साइट से नहीं हटाते हैं, जिसका नुकसान ये होता है कि बाद में हमें जो है आपका brick Work के अंदर जो जॉइंट्स आपका फ्लोर के साथ बनना चाहिए वो जॉइंट नहीं मिल पाता है। कई बार ऐसा होता है कि वो loose material जो है वो आपका उतना लोड बियर नहीं कर पाता और वहाँ पे क्या होता है कि सेटल हो सकता है, जिसकी वजह से वॉल्स के अंदर माइनर क्रैक्स भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। तो जब भी आप साइट पे brick Work करवा रहे हैं तो आपके फ्लोर के ऊपर जितना भी loose material है उस मटेरियल मटेरियल को आपको क्लीन करवा लेना चाहिए, खासकर उस लोकेशन पे जिस लोकेशन पे आपकी ब्रिक की वॉल्स आ रही है। सेम चीज आपको अगर आप brick Work जो है फाउंडेशन वगैरह के अंदर भी करवा रहे हैं तो वहां पे भी आपको ध्यान रखना है कि कोई भी brick Work आपको जो है किसी भी loose material के ऊपर नहीं करवाना है, क्योंकि कल को अगर आपका सेटलमेंट होता है तो आपकी ब्रिक की वॉल्स के अंदर आपके जो है क्रैक्स जो है वो आपके डेवलप हो जाएंगे। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है brick Work आपका जो एक इंजीनियर होता है कि जो मटेरियल साइट पे यूज हो रहा है वो प्रॉपर टेस्टेड मटेरियल है या फिर नहीं। सबसे पहले जैसे brick Work की बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं bricks की। तो जनरली आपको पता है कि ब्रिक अलग अलग क्लासिफिकेशंस होती हैं, A class brick, B class brick, C class brick. तो हर एक क्लास ब्रिक जो है वो आपका अलग अलग टाइप के कंस्ट्रक्शन के अंदर आपका यूज होती है। मान लीजिए हम लोड बेयरिंग के अंदर यूज कर रहे हैं या फिर आपका पार्टीशन वॉल्स के अंदर यूज कर रहे हैं तो वहां पे जनरली ए क्लास ब्रिक आपका जो है यूज किया जाता है। तो एक civil engineering की रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक्चुअल में साइट पे जो आपका brick Work bricks जो यूज हो रही है bricks brick Work के लिए, मेसनरी वर्क के लिए, वो आपका ए क्लास की है या फिर आपका बी क्लास की, उसकी स्ट्रेंथ क्या है, वो प्रॉपर वर्क करने लायक भी है या फिर आपका नहीं है। तो एक civil engineering की रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। इसके अलावा लैब टेस्ट भी आपके होते हैं bricks के, इसके अलावा साइट पे भी आपके जो है टेस्ट होते हैं। आप डायमेंशन चेक कर सकते हैं कि डायमेंशन यूनिफॉर्म है या नहीं है। कलर आप देख सकते हैं कि कलर किस टाइप का आपका रेडिश कलर है या फिर आपका येलोइश कलर है, तो उससे भी आपको अंदाजा लग जाएगा ब्रिक की क्वालिटी का। इसके अलावा आप जो है ब्रिक को ऐसे क्लैंप करके आप उसमें पता कर सकते हैं कि मेटेलिक साउंड आ रहा है या फिर आपका नहीं आ रहा है। तो ऐसे कई सारे टेस्ट होते हैं कि हम साइट पे भी आपका उन टेस्ट को जो है आपका एग्जीक्यूट कर सकते हैं, हमें किसी लैब के अंदर आपका जाने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा जैसे आपका मोर्टार हम यूज़ कर रहे हैं तो मोर्टार किस क्वालिटी का है आपका, मोर्टार के अंदर जो हम डस्ट यूज़ करें, सैंड यूज़ करें, वो किस क्वालिटी का है, कहीं उसके अंदर कोई ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज तो नहीं है किस इस टाइप से। तो ये सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी एक civil engineering की होती है जो साइट पे वर्क एग्जीक्यूट करा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आपका Wetting of Bricks. जनरली क्या होता है कि जो कॉन्ट्रैक्टर होता है फिर कॉन्ट्रैक्टर की जो लेबर होती है वो क्या करते हैं कि अपना टाइम बचाने के चक्कर में आपका जो है क्या करते हैं कि सूखी ईंटें जो है वो आपका ड्राई bricks जो है वही आपका यूज करने लग जाते हैं। ड्राई ब्रिक का सबसे बड़ा नुकसान क्या है कि ब्रिक की प्रॉपर्टी होती है कि वो वाटर को एब्जॉर्ब करती है।
जैसे ही आप मोर्टार उसके ऊपर यूज़ करोगे तो मोर्टार के अंदर जो आपका मॉइस्चर कंटेंट होता है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, जिसकी वजह से आपका जो मोर्टार को जो स्ट्रेंथ मिलनी चाहिए थी वो स्ट्रेंथ नहीं मिल पाएगी और आपकी अल्टीमेट जो ब्रिक की वॉल है वो आपका कमजोर हो जाएगी, वीक हो जाएगी। तो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको जो भी bricks यूज हो रही हैं साइट पे वो आपका वेट ब्रिक जो है आपका होना चाहिए, क्योंकि जो वेट ब्रिक होगी वो आपका मोर्टार का जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब नहीं करेगी। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आता है Door & Window के फ्रेम। जनरली क्या होता है कि जैसे अगर हम लोग वुडन फ्रेम वगैरह का आपका यूज कर रहे हैं तो वुडन फ्रेम आपका जो है brick work के साथ ही साथ हमें जो है आपका उनको फिक्स करवा लेना चाहिए, क्योंकि जनरली क्या होता है कि जैसे फ्लैट वगैरह जो बनते हैं उसके अंदर आता है जनरली पार्टीशंस वॉल्स बनती हैं जो कि आपका साढ़े चार इंच की सिंगल ब्रिक वॉल्स होती हैं। तो अगर हम बाद में आपका विंडो के Door Window के फ्रेम अगर आपका उसके अंदर फिक्स करते हैं तो हमें इसको क्या करना पड़ता है कि उसको तोड़ना पड़ता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि ओवरऑल उसकी जो स्ट्रक्चर्स होती है उस पर आपका इफेक्ट पड़ता है। और कई बार तो हमने देखा कि आपकी वॉल्स के अंदर क्रैक भी आ जाते हैं और आपकी जो वॉल्स है वो गिर भी आपका जाती है, क्योंकि सिंगल वॉल होती है आपका, पार्टीशन वॉल होती है। और आप अगर बाद में सेटल होने के बाद में अगर उसमें तोड़फोड़ करोगे तो जाहिर सी है उसके स्ट्रक्चर्स में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी। तो आपको स्टार्टिंग में, शुरुआत में जब आपका brick work एग्जीक्यूट हो रहा है तो उसी टाइम पे आपको जितनी भी जो ओपनिंग्स हैं उसमें जो भी फ्रेम फिट होने हैं वो आपको लगवा लेनी चाहिए। यूपीवीसी एल्यूमिनियम के अगर आप यूज़ करें तो वो आपके बाद में भी यूज आपके फिट हो सकते हैं, क्योंकि वो फास्टनर की हेल्प से ड्रिल करके फास्टनर लग के उनमें आपका फिट हो जाता है। लेकिन अगर जैसे वुडन फ्रेम आपका यूज हो रहा है तो वो जनरली आपको brick work के साथ में ही आपको लगवा लेना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट आता है डायमेंशंस अलाइनमेंट्स। जनरली क्या होता है कि जो हमारा brick work होता है वो ड्राइंग एज पर ड्राइंग्स होता है। ड्राइंग के अंदर आपकी प्रॉपर डायमेंशंस जो है वो आपका दी रहती है। तो साइट पे आपको लेआउट सबसे पहले करवाना चाहिए। Single single brick work brick की जो है आपको इस तरीके से रंगत करवा देनी चाहिए और आपको प्रॉपर डायमेंशन चेक कर लेनी चाहिए। क्रॉस डायगोनल जरूर चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि जब हम पार्टीशंस करवाते हैं और हमारे रूम का अगर सपोज करो क्रॉस डायगोनल जो है वो आपका सही नहीं है तो उसकी वजह से क्या होता है कि जब तो हमें कुछ इतना पता नहीं चलता है, लेकिन जब बेसिकली, अ, फ्लोरिंग वर्क आपका स्टार्ट होता है, जब हम टाइल्स लगवाते हैं, टाइल्स लगने के बाद क्लियरली दिखता है रूम के अंदर कि रूम जो है वो आपका प्रॉपर डायगोनल, अ, नहीं है, 90 डिग्री पे नहीं है, एक पोर्शन पे आपको डायमेंशंस कम दिख रही है, दूसरे पोर्शन पे आपको ज़्यादा दिख रही है। तो ये भी एक civil engineering की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो जब brick work कराए उसी टाइम पे वो अपने जो रूम है उसके क्रॉस डायगोनल जो है वो आपका जरूर चेक करे, जिससे ये पता चल जाएगा कि आपका जो, अ, जो brick work हो रहा है उसके अंदर कोई पर्टिकुलर कोई रेंच तो नहीं है, क्योंकि तब पता नहीं चलेगा जब आप, अ, फ्लोरिंग वर्क कराना स्टार्ट करोगे, क्योंकि आज के टाइम पे स्टोन वर्क से ज़्यादा आपका टाइल्स यूज होती है और टाइल्स का एक फिक्स साइज होता है, तो जैसे ही साइज में कुछ छेड़छाड़ होती है तो वहाँ पे वो अलग से दिखता है, जो कि बहुत ख़राब दिखता है आपका, ठीक है। तो ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है।
इसके अलावा मोर्टार रेशियो आपको चेक करना है। जनरली क्या होता है कि जो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर्स होती हैं या फिर आपका जो सिंगल ब्रिक से ऊपर की जितनी भी आपकी वॉल्स होती है उसमें जनरली हम लोग आपका हाइयर मोर्टार यूज़ करते हैं, मतलब जिसमें ज़्यादा क्वांटिटी आपका सैंड की यूज होती है, one ratio six generally use किया जाता है। लेकिन जैसे पार्टीशंस वॉल्स होती हैं आपका जो सिंगल ब्रिक वॉल्स होती हैं उनके अंदर इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती है, तो हमें वहाँ पे आपका रिच मोर्टार यूज़ करना होता है। तो जनरली वहाँ पे आपका one ratio three, one ratio four जो है वो आपका यूज़ किया जाता है। ये हमें आपका चेक करना है। साथ ही साथ हमें ये भी इंश्योर करना है कि साइट पे जो रेशियो आपका रिकमेंड किया गया है वो रेशियो एक्चुअल में बन भी रहा है या नहीं बन रहा है। कई बार ऐसे होता है कि हम लोग जो है आपका मैशन को या फिर आपका जो कॉन्ट्रैक्टर्स को बोल देते हैं कि भाई आपको वन रेशियो सिक्स जो है वो यूज़ करना है, लेकिन साइट पे जब बनाने की बात आती है तो उस टाइम पे जो लेबर आपका बना रही है वो आपका सेम रेशियो नहीं बनाती है। तो आपको ये भी आपका इंश्योर करना है कि वो चीज़ बन रही है या फिर आपका नहीं बन रही है। दूसरा आपको ये चेक करना है कि आपका जो मोर्टार है वो काफ़ी लंबे टाइम तक आपका रखा हुआ नहीं होना चाहिए। जनरली वे लोग क्या करते हैं, मसाला मिक्स करते हैं, सैंड और सीमेंट को मिक्स करते हैं, वे एक ही बार के में डेली में जितना मोर्टार यूज होना होता होगा उसमें उतना वाटर एक साथ मिक्स कर देते हैं और फिर उसको जो है थोड़ा थोड़ा करके यूज़ करते रहते हैं और बार बार उसको वेट करते रहते हैं। तो आपको ये चीज़ नहीं करनी है, आपको ड्राई अलग रखना है, वेट अलग रखना है। वेट आपको उतना ही करना है जितने को आप कम से कम एक घंटे के अंदर अंदर कंज्यूम कर सको, ठीक है। तो ये भी आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके अलावा आपको मोर्टार की थिकनेस आपको देखना है कि मोर्टार यूनिफॉर्म होना चाहिए, 10 से 12 एम होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि मैसन क्या करते हैं कि आपका प्रॉपर लेवल नहीं बना पाते वॉल्स का, और लेवल को मैच कराने के लिए वो क्या करते हैं कि मोर्टार की थिकनेस आपका इंक्रीज करते हुए चले जाते हैं। तो आपको ये इंश्योर करना है कि यूनिफॉर्म आपका मोर्टार होना चाहिए, 10 से 12 एम उसकी थिकनेस होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं आपका होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट आता है चेक प्लम बॉब। कई बार मिस्त्री ऐसे होते हैं कि नीचे से तो ब्रिक वॉल सही बनाते हैं, फिर धीरे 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 उसको झुकाते हुए किसी एक पर्टिकुलर एंगल पे कर देते हैं आपका। तो आपको इस तरीके से प्लम बॉब को यूज करके ये चेक करना है कि आपकी जो वॉल है वो एग्जैक्ट 90 डिग्री के अंदर आपका होनी चाहिए। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट आता है क्यूरिंग। ये बेसिकली आपका पोस्ट brick Work होता है। आज आपका brick Work कंप्लीट हो गया तो brick Work कंप्लीट होने के नेक्स्ट डे आपको जो है उसकी क्यूरिंग करानी है। कम से कम आपको सेवन डेज जो है वो आपको उसकी क्यूरिंग करानी है, क्योंकि अगर आपने उसकी क्यूरिंग नहीं कराई तो वो स्ट्रेंथ उसकी नहीं मिलेगी जिसकी उसको Requirement थी। इसके बाद नेक्स्ट आता है आरसीसी बैंड। जनरली जितनी भी हमारी पार्टीशंस वॉल्स होती हैं उस पर हर तीन फीट पे आपको एक आरसीसी का बैंड जो है वो आपको जरूर देना है, और आरसीसी के बैंड के अंदर आपको जो है रेनफोर्समेंट बार भी आपको यूज़ करनी है। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि एक तो जो हाफ ब्रिक वॉल्स होती हैं उसमें क्या होता है कि आपका वाइब्रेशंस नहीं होते हैं। दूसरा क्या होता है कि अर्थक्वेक के टाइम पे वो आपका स्टेबल रहती है और फ्यूचर में उनमें कभी क्रैक्स वगैरह आपका नहीं डेवलप होते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका pointing and pointing, proper pointing and finishing. Basically क्या होता है कि मिस्त्री क्या करते हैं कि जो जॉइंट्स होते हैं ना, इनको प्रॉपर आपका रिपेयर नहीं करते हैं, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि आप देखना brick Work में आपका, आपको आर पार जो है इसमें होल आपको दिखाई देगा। ये एक ऐसी प्रॉब्लम होती है कि अगर वो आया बाद में भी आपको वो प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि सीपेज की प्रॉब्लम हो सकती है, साथ ही साथ आपकी ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है वो भी आपका रिड्यूस हो सकती है। तो आपको ये इंश्योर करना है कि मिस्त्री जो है आपका ये प्रॉपर इसकी सफाई करे। बेसिकली इसको हिंदी में हम लोग जो है साइट पे मुखाई बोलते थे कि भाई सुने इसकी मुखाई की है या फिर नहीं की है। तो ये आपको इंश्योर करना है कि बेसिकली जो आपके जॉइंट्स हैं इनको मिस्त्री जो है वो अलग से रिपेयर करे, ताकि जो है आपका जो brick Work है उसकी फिनिशिंग भी एकदम सही आपको दिखे, साथ ही साथ जो है उसकी स्ट्रेंथ भी आपका बनी रहे। तो ये कुछ क्वालिटी कंट्रोल के पॉइंट्स थे जो एक सिविल इंजीनियर्स को जब भी वो कोई भी साइट पे वर्क एग्जीक्यूट करवाता है, खासकर मेसनरी वर्क से रिलेटेड, तो उसको ये जरूर आपका ध्यान रखने हैं। आप एक इंजीनियर है तो भी आप ये चीज़ें चेक करेंगे, आप कॉन्ट्रैक्टर हैं तो भी आप ये चीज़ें चेक करेंगे। अगर आप एक इंडिविजुअल हाउस ओनर है, अपना घर का कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, तो आप भी इन पॉइंट्स को फॉलो करके भी अपने घर के अंदर brick Work की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। इसी तरह की इंटरेस्टिंग Videos के लिए, इन्फॉर्मेटिव Videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो। साथ ही साथ आप कमेंट भी कर सकते हैं, आपको कोई सजेशन देना है इन वीडियो से रिलेटेड या आपकी कोई क्वेरी है वो भी आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, वहाँ पे पर्सनली मैं आपको रिप्लाई करूँगा। हमारी application, mobile application, Telegram channel सभी के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप जाके उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग इन्फॉर्मेशन आपका प्रोवाइड कराते रहते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.